Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. बीते कुछ दिनों से आप लोगों ने एक टर्म बहुत सुना होगा, lateral entry in UPSC. UPSC के द्वारा एक विज्ञापन जारी किया गया था, नोटिफिकेशन जारी किया गया था कुल 45 पोस्ट के लिए। ये पोस्ट कोई आम पोस्ट नहीं थी, ये पोस्ट सीनियर आईएएस ऑफिसर की पोस्ट थी, जिसे joint secretary, deputy secretary, directors, ऐसी पोस्ट के लिए विज्ञापन जारी किया गया और ये डायरेक्ट एंट्री की पोस्ट थी। इसमें किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले जो लोग हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते थे। इसको हमारे देश में सीधा आईएएस ऑफिसर बनाने की स्कीम भी कहा जा रहा था। पूरे देश में इसका बड़े स्केल पर विरोध हुआ। फाइनली इसे सरकार को वापस लेना पड़ा। इसके विरोध की दो महत्वपूर्ण वजह थी। एक वजह तो यह था कि यहां पर इस नोटिफिकेशन में एससी एसटी ओबीसी का कोई आरक्षण नहीं था, तो ये सरकार के ऊपर आरोप लगाए गए कि सरकार एससी एसटी ओबीसी का आरक्षण खत्म करने का प्रयास कर रही है। एक तो ये मामला था, और दूसरा आरोप ये लगाया गया है कि हमारे देश में जो Civil Services है वो प्योर गवर्नमेंट बॉडी के रूप में काम करती है, उसे सरकार प्राइवेटाइज करने का प्रयास कर रही है। तो ये दो महत्वपूर्ण आरोप लगाए गए, बिकॉज प्राइवेट प्लेयर्स को यदि आप टॉप पोजीशन में बिठाओगे तो ऑब्वियस सी बात है उसका असर जो है वो गवर्नमेंट का असर नहीं बल्कि प्राइवेट बॉडी का असर देखने के लिए मिल सकता है। तो ऐसे बहुत सारे आरोप सरकार के ऊपर लगाए गए, इसके चलते फाइनली इसे वापस लेना पड़ा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसका विरोध किसने किया। विरोध सभी ने किया, विपक्ष से बैठी हुई लगभग सभी पार्टियों ने विरोध किया और यही कहा कि एससी एसटी ओबीसी के आरक्षण का हनन है, ये सरकार करने का प्रयास कर रही है। केवल इस सरकार के साथ में जो पार्टी है, जैसे घटक दल हैं, जैसे एलजेपी है, टीडीपी है, जदयू है, ऐसी पार्टियों ने भी इसका विरोध किया। फाइनली सरकार को इसे वापस लेना पड़ा। आप सोच रहे होंगे कि नोटिफिकेशन तो UPSC ने जारी किया, कैंसिल UPSC की है, सरकार का इसमें क्या रोल है? देखिए, UPSC के चेयरमैन और मेंबर का अपॉइंटमेंट गवर्नमेंट के रिकमेंडेशन से होता है। कैबिनेट कमेटी होती है, उसके रिकमेंडेशंस होता है, तो बेसिकली ले दे के गवर्नमेंट के रिकमेंडेशंस होता है। एवनली UPSC यदि कोई विज्ञापन जारी करती है नौकरियों का, वो भी गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन से ही होता है। तो ले दे कि UPSC कोई भी काम करती है उसमें गवर्नमेंट का ही रोल होता है। तो इसलिए UPSC यदि नोटिफिकेशन जारी किया, इसका सीधा मतलब है कि सरकार के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, इसलिए सरकार का बड़े स्केल पर विरोध हो रहा था।
नाउ यहाँ पे जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो ये नोटिफिकेशन है जिसमें आप देख सकते हैं कुल 45 पोस्ट के लिए जारी किया गया और ये अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए कुल 45 डिपार्टमेंट के 45 पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है और ये कुल 24 मंत्रालयों के अंतर्गत है। अब ये रिजर्वेशन क्यों नहीं था इसमें, इसकी एक जो वजह बताई जा रही है जो एज ऑफ नो डिस्कशन में है कि हमारे देश में जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो 13 पॉइंट रोस्टर पॉलिसी के आधार पर होती है। मतलब 13 पॉइंट रोस्टर पॉलिसी का मतलब ये है कि ये बटा होता है, जैसे मान लो 13 वैकेंसी निकलेगी तो बटा रहेगा कौन से नंबर की पोस्ट कौन सी कैटेगरी के लिए जाएगी। ये शुरू की 3 पोस्ट अनारक्षित को जाएगी या अनरिजर्व को जाएगी, चौथी पोस्ट ओबीसी को जाएगी, तो ऐसे बटा हुआ है प्रॉपर तरीके से कौन सी कैटेगरी को कौन सी पोस्ट जाएगी। चूंकि यहां पे एक डिपार्टमेंट के अंतर्गत केवल एक वैकेंसी आई, इसलिए यहां पर बाकी कैटेगरी का मतलब ही नहीं है। तो सरकार ने बड़ी होशियारी से 45 अलग अलग डिपार्टमेंट की वैकेंसी जारी की, इसके चलते यहां पर रिजर्वेशन का जो है अत्ता पत्ता गायब हो गया। अब देखो UPSC में जब वैकेंसी आती है तो डिपार्टमेंट वाइज तो आती नहीं है, उसमें तो यह है कि 1000 वैकेंसी है तो 27% ओबीसी से भरा जाएगा, 15% एससी से भरा जाएगा, 7.5% एसटी से भरा जाएगा, तो ये पूरा का पूरा बना रहता है। लेकिन जब इस तरह से डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसी जारी किया गया तो इससे रिजर्वेशन का अत्ता पत्ता गुल हो गया। तो सरकार के ऊपर जो बड़ा आरोप लगा है वो ये लगाया गया कि आप रिजर्वेशन को खत्म करने का प्रयास कर रहे हैं। अब सरकार ने पहले भी कुछ काम किए हैं ऐसे, जैसे हमारे देश में कास्ट सेंसस का बड़ा लेवल पे डिमांड हुआ है, लेकिन खासतौर से बीजेपी सरकार इसका बड़े लेवल पे विरोध करती रही है। उनका कहना है कि नहीं, हम नहीं कराना चाहते। आप लोगों ने देखा ही होगा कास्ट सेंसस का सबसे बड़ा जो बेनिफिशियरी होने वाला है वो है ओबीसी कैटेगरी। अब देखो हमारे देश में ओबीसी की आबादी है मंडल कमीशन के आधार पर 52%, उसका आरक्षण वहां पे 27% है। एवनली मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में महाजन कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर ओबीसी की आबादी 51% है, आरक्षण है मात्र 14%। यदि कास्ट सेंसस होता है तो पता चलेगा कि बेसिकली ओबीसी की कितनी आबादी है एक्चुअल इन प्रेजेंट टाइम में, तो आने वाले कल में उसे बदलाव हो सकता है। बीजेपी सरकार इसके खास तौर से बहुत पक्ष में नहीं है, इसीलिए उन्होंने 2021 का सेंसस ही फिर नहीं कराया, जनगणना ही नहीं कराई। तो ऐसे बहुत सारे आरोप बीजेपी सरकार के ऊपर लगते आए हैं, इसलिए ये भी आरोप इस समय लग रहा है कि आरक्षण को खत्म करने का प्रयास इनके द्वारा चल रहा है। ये बहुत सारे आरोप इस तरह से बीजेपी सरकार के ऊपर लगते रहे। लेकिन ये हिस्ट्री में आप देखोगे Lateral Entry का, तो Lateral Entry की बात करें तो इसको रिकमेंड किया था सेकेंड एआरसी ने, सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने, जिसका एस्टेब्लिशमेंट 2005 में हुआ था। उसके चेयरमैन थे वीरप्पा मोइली, वो कांग्रेस के नेता थे। तो कांग्रेस सरकार में Lateral Entry को रिकमेंड किया गया था उनके द्वारा जो अपॉइंट की गई थी सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, उसके द्वारा।
तो बीजेपी सरकार ये भी कह रही है कि भैया रिकमेंड तो आपने ही किया था, हमने तो उसको इंप्लीमेंट बस केवल किया है। अब यहाँ पे Lateral Entry क्यों जरूरी है ये भी समझने का प्रयास करिएगा। हमारे यहाँ जो आईएएस ऑफिसर होते हैं उनके पास जनरलाइज नॉलेज होता है, बहुत नॉलेज होता है, इसमें कोई शक की बात नहीं, लेकिन सभी एरिया का होता है, बट उनके पास स्पेशलाइज्ड नॉलेज नहीं होता। जैसे फाइनेंस की बात करें तो फाइनेंस का स्पेशलाइज्ड नॉलेज नहीं होता, इन्वायरमेंट की बात करें उसका स्पेशलाइज्ड नॉलेज नहीं होता। तो ये था कि फाइनेंस के जो एक्सपर्ट्स हैं उसको हम Lateral Entry के माध्यम से यहाँ पे एंट्री दे सकते हैं, इससे गवर्नमेंट को उसका फायदा मिल सके। तो Lateral Entry का मेन मकसद ये था कि यहाँ पे गवर्नमेंट को उससे अधिक से अधिक फायदा मिल सके, ये Lateral Entry का मेन मकसद था। तो उस समय बेसिकली बड़े स्केल पर नहीं किया गया। अब ये भी पता होना चाहिए आप लोगों को, डिस्कस करेंगे इसको बड़े लेवल पे कब करना शुरू किया गया तो जानेंगे। लेकिन 2005 में सेकेंड एआरसी स्टेब्लिश किया गया जिसके चेयरमैन थे वीरप्पा मोइली, और पहला एआरसी जो है, पहला एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, इसका एस्टेब्लिशमेंट 1966 में किया गया था। इसके चेयरमैन थे मोरारजी देसाई, जो कि 1977 में भारत के प्रधानमंत्री बने, गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री, है ना। नाउ यहाँ पे एक चीज जो समझना बहुत जरूरी है, Lateral Entry को इंस्टीट्यूशनलाइज जो किया गया कि अब हम बड़े स्केल पे करेंगे, वो प्रधानमंत्री मोदी ने 2018 में ही कर दिया था। और 2018 में यह था कि हम बड़े लेवल पे इसको भरेंगे Lateral Entry के माध्यम से, और ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस रहेगा, 3 से 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। और यहाँ पे देखा जाए तो ये Lateral Entry के माध्यम से पहली बार 2019 में 8 ज्वाइंट सेक्रेटरीज को रिक्रूट किया गया था। 2022 में 30 ऑफिसर, जिनमें 3 ज्वाइंट सेक्रेटरी, 27 डायरेक्टर्स को रिक्रूट किया गया था। मई जून 2023 में डीओपीटी ने, डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग ने, इन्होंने UPSC से कहा कि 37 को और रिक्रूट करना है Lateral Entry के माध्यम से। तो सरकार ने बड़े लेवल पर इसको पहले भी रिक्रूट किया हुआ है। अब क्वेश्चन बढ़ता है कि अभी इतना विरोध क्यों हुआ? देखो, पहले बीजेपी के पास स्पष्ट बहुमत था तो कोई विरोध करे ना करे उसे बहुत फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इस बार उनके पास पूर्ण बहुमत है नहीं। घटक दल जो है, खासतौर से नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू, इनका बड़ा रोल है और इनकी पार्टी भी Lateral Entry का बड़े लेवल पर विरोध कर रही है। तो इसके चलते फाइनली यहाँ पे गवर्नमेंट को बैक ऑफ करना पड़ा और देखा जाए तो अब Lateral Entry का ये नोटिफिकेशन रद्द कर दिया गया है। आने वाले कल में क्या होगा इसको हम डिस्कस जानेंगे, वो तो देखेंगे, आने वाले कल में हम अपडेट करेंगे। लेकिन आपकी राय क्या है, Lateral Entry होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आपकी राय क्या, आप भी कमेंट करके जरूर बताएँ। मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।